Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों आज मैं एक henna pack का रिव्यू करने वाली हूँ और ये जो मेहंदी है ये मैंने परचेज की है फ्रॉम हिमालय। और हिमालय की जो henna है ये प्री मैच्योर ग्रेइंग को फाइट करती है, लॉन्ग लास्टिंग कलर देती है एंड इसके अंदर भृंगराज है, आंवला है, करी लीव्स है, soft shiny and healthy hair बनाती है। तो मैं एक चीज़ बताऊं कि इसका पूरा प्रोसेस मैं आपको दिखा देती हूँ अप्लाई करके, फिर मैं इसके विषय में बात करती हूँ। और बात करूँ इसके प्राइस की, सेवेंटी फाइव रुपीज़ का एक पैक है और एक पैक मेरे जितने बालों के लिए सफिशिएंट है एक बार के लिए। और इसको आप ब्रश की सहायता से अप्लाई करिएगा, आप चाहे तो ग्लव्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो बहुत ही ईजी होता है।
Himalaya natural shine henna जो है वो फाइट करती है प्री मैच्योर ग्रेइंग से, लॉन्ग लास्टिंग कलर देती है, सॉफ्ट शाइनी हेल्दी बाल बनाती है। ये सारी चीज़ें इस पर मेंशन है। भृंग आंवला, भृंगराज एंड आंवला एंड करी लीव्स है इसके अंदर, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। सेवेंटी फाइव रुपीज़ एम आर पी है और इसके सभी मेन इंग्रेडिएंट यहाँ पर हाईलाइटेड है। 120 ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी आती है और इसके ये इंग्रेडिएंट यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। और बेसिकली इसको किस तरीके से अप्लाई करना है ये भी यहाँ पर मेंशन है कि इसको आप दो से तीन घंटे के लिए जो है वो मिक्स करके सोक करके रख दें और उसके बाद आप अपने बालों पर अप्लाई कर लें। तीन से चार घंटे बाद आप इसको धुल दें। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आपके बालों को सॉफ्ट शाइनी एंड हेल्दी बनाए बनाती है। ये सारी चीज़ें मेंशन है। तो चलिए इसको अप्लाई कर लिया जाए। तो मैंने ये कई बार अप्लाई करके देखी थी, आप यहाँ देख सकते हैं।
तो ये जो henna है अब मैं इसे अप्लाई कर लेती हूँ और इसका अप्लाई करने वाला ट्यूटोरियल मैंने आपको दिखाया था दोस्तों, तो वो आप ज़रूर चेक करिएगा मेरे चैनल पर।
आप देख सकते हैं मैंने वापस से एक हफ्ते बाद फिर इसको अप्लाई किया था और यहाँ पर इस तरीके से हल्के गुनगुने पानी में मैंने इसको घोला ताकि मेरे सर में दर्द ना हो। और मैंने इसको दो तीन घंटे के लिए सोक करने के लिए रख दिया था और फिर मैंने ग्लव्स की सहायता से इसे लगाया था। तो इसका अच्छा पेस्ट बनाया। सर्दियों में मैं सलाह दूंगी कि आप थोड़ा देर धूप में ज़रूर बैठें इसको लगा करके, क्योंकि बहुत सर्दी लगने लगती है। henna से बालों में ठंडक पहुंचती है, सर में ठंडक पहुंचती है, इस वजह से सर्दी की समस्या भी हो सकती है। तो आप देखिए जब ये पेस्ट बनकर तैयार हो गया तो मैं ये ग्लव्स ले रही हूँ और इनको पहन रही हूँ, क्योंकि ब्रश वाली जो मेहंदी है वो टाइम लेती है, जिसकी वजह से मुझे फिर बहुत ज़्यादा सर्दी लगती, इसलिए मैं ब्रश से ज़्यादातर गर्मियों में लगाती हूँ, सर्दियों में नहीं। और बिना ब्रश के हाथों से अप्लाई कर लेती हूँ मैं सर्दियों में, बहुत जल्दी जल्दी भी अप्लाई हो जाती है, इजी भी रहता है और मुझे कोई दिक्कत भी नहीं होती, ज़्यादा मुझे सर्दी भी नहीं लगती है। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से ये जो पेस्ट है ना ये बन कर के तैयार हो गया है एंड ये बहुत अच्छा mehndi paste बना है। काफ़ी इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत बढ़िया है। तो मैं बालों की जड़ों से लेकर के रूट्स तक properly root to tip apply कर रही हूँ और आप देख रहे हैं कि मैं इसको अच्छे से लगा रही हूँ क्योंकि ग्लव्स आप इसलिए भी पहने ताकि आपके हाथों पर रंग ना चढ़े और ये हिना काफ़ी अच्छा कलर भी देती है, तो इसलिए भी सही लगती है। और इस पर जब डील आती है ना बाय वन गेट वन की, आप तभी इसे परचेज़ करिएगा तो ज़्यादा सही है क्योंकि सेवेंटी फाइव रुपीज़ भी ज़्यादा प्राइस है। लेकिन आजकल तो जो ऑर्गेनिक या हर्बल हिना आती हैं वो बड़ी ही महंगे प्राइस हो गए हैं और जो हिना पैक आने लगे हैं वो और भी एक्सपेंसिव हैं। जैसे कि मैंने बायोटिक का हिना पैक का रिव्यू किया था और मेरे चैनल पर आप बहुत सारे हेयर मास्क के रिव्यू भी देख सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मेहंदी कैसे लगाएं ये भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं जा कर के। लाइक अगर आपको ब्रश की सहायता से खुद से मेहंदी लगानी हो तो उसके लिए आपको दो तीन बार प्रैक्टिस से परफेक्टली आ जाएगी, लेकिन ग्लव से थोड़ा आसानी से लग जाती है। हालांकि बैक साइड में नहीं लग पाती है उतने बढ़िया तरीके से, थोड़ा सा झंझट होता है, लेकिन ब्रश की सहायता से बन भी बहुत ईजीली बन जाता है, यानी कि जूड़ा। और आप देखिए मैंने मेहंदी को अच्छे से अप्लाई कर लिया और मैं लगाते लगाते थक गई थी, लेकिन बालों की लेंथ पर अप्लाई नहीं हुआ था, तो इसलिए मैं इनको दो पार्ट्स में कर रही हूँ ताकि बालों की जड़ों पर भी मेहंदी अच्छे से अप्लाई कर सकूँ। और मैं कोई कलर नहीं करती हूँ और मैं हिना, अगर आप हिना लगाते हो तो मैं हिना की ही सलाह दूंगी, आप अच्छी हिना अप्लाई करें, कोई लोकल या ऐसी वैसी हिना ही अप्लाई ना कर लें। अच्छी सी हिना लगाएं अपने बालों पर, भले ही महीने में एक बार लगाएं। और अगर आपको फिर भी बहुत सर्दी लगती है तो आप दो महीने में एक बार लगा सकते हो या छः महीने में एक बार लगा सकते हो, लेकिन बाल आपको अच्छे करने हैं। अगर आपको बाल बहुत सॉफ्ट शाइनी बाउंसी करने हैं तो सच बोल रही हूँ, आप हिना पैक हर महीने ज़रूर लगाएं, आपको बहुत फ़र्क नज़र आएगा। मेल फीमेल सब लोग लगा सकते हैं हिना पैक को। और अगर आप इसमें अंडा मिला सकते हो, आपको अंडे से कोई प्रॉब्लम नहीं है, एग, तो आप इसमें एग मिला करके लगाइएगा तो आपके बालों में बहुत एक्सट्रीम शाइन ऐड हो जाएगी एंड बाल इतने ग्लॉसी हो जाते हैं कि हेयर स्पा से भी शायद उतने ग्लॉसी ना हो कई बार। और अगर आप इसमें केला डाल लेंगे मैश करके, पीस करके पका हुआ केला, तो वो फिर हिना के साथ में बनाना मास्क भी हो जाएगा। या फिर आप इसमें अच्छा सा जो चुकंदर का रस होता है वो मिला सकते हैं, एक गिलास चुकंदर का रस मिला सकते हैं। उससे ना अगर आपको थोड़ा बरगंडी वाला कलर चाहिए, रेडिश कलर, वो आपको मिल जाएगा। तो ये छोटी छोटी टिप्स हैं जिससे कि आप अपने बालों को सुपर हेल्दी बना सकते हो, अपने बालों के लिए बढ़िया मास्क तैयार कर सकते हो। तो ये देखिए बालों की जड़ों से लेकर के लेंथ तक मैंने इसको प्रॉपर अप्लाई किया है। लेकिन इस बार जानते हैं ग्लव्स की सहायता से मैंने लगाया तो है, लेकिन पूरे दो पैकेट लग गए हैं, पूरे के पूरे दो पैकेट। और अदरवाइज़ ब्रश की सहायता से ये तो है कि एक पैकेट हिना ही अप्लाई होती है और दूसरे पैकेट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और इसमें क्या है कि अगर आप दो पैक घोल रहे हो तो एक मेल और एक फीमेल दो लोग लगा सकते हैं। लाइक अगर मेरे जितनी बालों की लेंथ है आपकी, और तो अगर henna पैक बच जाता है तो आप अपने हस्बैंड के भी लगा सकती हैं इसमें दो पैक के अंदर। एंड ये देखिए प्रॉपर खाली हो गया। तो ये तो रहा henna पैक अप्लाई करने का प्रोसेस। अब मैं इसको ना कुछ नहीं तो दो से तीन घंटे तो ज़रूर रखूँगी, अगर आप चार घंटे नहीं रख सकते। एंड बहुत भारी लगता है सर पे, इसलिए थोड़ा जूड़ा ऊपर की तरफ ही बनाएं और जितना हो सके इसे ना आठ या नौ बजे सुबह अप्लाई कर लें या फिर दस बजे। उसके बाद में फिर आप अगर दो तीन बजे या साढ़े तीन बजे तक भी बाल धुल लेते हो तब भी आपको हल्की फुल्की धूप मिल जाती है बाल सुखाने के लिए। और मैं ड्रायर की सहायता से बाल सुखाने का सलाह नहीं दूंगी दोस्तों। और आज मैंने आपको पूरी प्रोसेस दिखाई है कि मैं किस तरीके से henna अप्लाई करती हूँ। और ये जो आसपास लग जाती है इसे क्लीन कर दें, क्योंकि फिर वो हल्का सा कलर दिखने लगता है तो अच्छा नहीं लगता। और मैं इसको तीन घंटे रखने के बाद शैम्पू कंडीशनर करके प्रॉपर क्लीन कर लेती हूँ। एंड मैं ना इस पर एक पॉलीथिन लपेट लेती हूँ, जिससे कि ये henna प्रॉपर ड्राई नहीं होती और फिर बाल नहीं टूटते। वरना जब henna सूख जाती है ना, अगर आप पॉलीथिन या कपड़ा कुछ ना लपेटो तो फिर ये बाल टूटते हैं धुलते समय। तो ध्यान दीजिएगा, पॉलीथीन लगा के रखिएगा। बहुत आसानी से ताज़े पानी से आप सर धो लीजिएगा, बढ़िया बाल सुरक्षित तरीके से धुल जाएंगे, साफ हो जाएंगे। और हल्के गीलों गीले बालों पर सीरम ज़रूर लगाइएगा दोस्तों।
तो देखा आपने, इस तरीके से मैंने अप्लाई किया और मेरे बाल बहुत ही सॉफ्ट, शाइनी एंड बहुत ज़्यादा बढ़िया हो गए हैं। एक ही चीज़ मुझे लगी कि थोड़ा रूसी जो है वो अभी बालों से जा नहीं रही है, विंटर की समस्या भी है, अदरवाइज ये कलर भी अच्छा देती है। तो ये henna मुझे अच्छी लगी, इट्स नाइस. लाइक इस प्राइस में आपको हर्बल henna मिल रही है। लाइक like, इस प्राइस में अगर आपको natural shine henna मिल रही है तो बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हो। एंड कई बार तो ये बाय वन गेट वन मिलती है। ऑनलाइन का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चेक कर लीजिएगा। और बाल जो है वो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा शाइन करते हैं। आपने मेरे मेकअप लुक वीडियोज़ में देखा होगा। करंटली मैं इस henna को कई बार लगा चुकी हूँ और आप इसमें अंडा और दही कुछ भी मिला करके लगा सकते हो, जो भी आप चाहो। और आप मेरे बाल देख सकते हैं।
So soft and so shiny. So ये हिना मुझे बहुत अच्छी लगी और आप एक से दो घंटे कम से कम रखिएगा। रात में भिगोएंगे तो थोड़ी दिक्कत होगी, लाइक सुबह तक ठंडी हो जाएगी वो, अदरवाइज तो ये बढ़िया और कमाल की हिना है। सो वीडियो पसंद आया हो तो मुझे जरूर से फॉलो करिएगा Instagram और Facebook पर। And I love my hair because मुझे हिना ही पसंद है और मैं अभी कलरिंग तो करती नहीं हूँ because henna से ही ऑलरेडी इतना अच्छा कलर मिल जाता है। तो आप भी हिना ट्राई कर सकते हो, नेचुरली बाल हेल्दी रहेंगे और प्रीमेच्योर जो ग्रेइंग है उसको ये फाइट करेगा, which is very very good दोस्तों। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच और मेरे चैनल पर अमेजिंग वीडियो जरूर देखिएगा एंड फॉलो कर लीजिएगा मुझे Instagram पर।